सो हेलो स्टुरेंट्स क्लास नाइन्थ का आज हम चप्टर 3 पढ़ने वाले हैं कोडिनेट इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 3.1 के सारे कोश्चन लगाएंगे और कोश्चन लगाने से पहले इस एक्सरसाइज का इंट्रोडेक्शन भी हम देखने वाले हैं और जनरली चप् हेलों को वीडियो को सुरू करते हैं और कई आझ एक्सरसाइज 3.1 जो हैं बहुत ही ज़्यादा आसान है और कह जाया तो यह चैप्टर 3 बहुत ही ज्यादा आसान चै assumptions में हैं और बहुत आसान आसान questions हैं गोले बहुत के नहां पर बताऊंगा ठाकी आपको डॉट ना तो इंड्रेक्शिन एक साइस के इंड्रेक्शन में हम पढ़ने क्या वाले हैं अगर हमारा यह एक टेबल है माल लीजी यह हमारा टेबल पूरा टेबल है ठीक है और इसको मैं इस तरीके सभाता हूँ mappedAirN ok like.. assume that this is our table let us assume this is our x x or horizontal axis or which скажona and this is called y we can write that x-axis and this is by axis हो वोके not अब स्टे बल में माल लीजे मैंने कोई फ्वाइंट fascinto मैं यहां पर एक होइंट मर्तिया मैंने एक क्याने इस फॉइंट का लोकेशन आप कैसी बताओ ग frustrated एक प्लेन है ये एक प्लेन है है इस plane पे इसकी location बताइए और जीन के रिस्पेक्ट में या फिर आपका इस plane पे और जीन के रिस्पेक्ट में नहीं जैसी है तो हमारा origin क्या होता है x और y-axis जो cross करती है इस point को इसको हम लोग कहते हैं origin जिसको capital O से दिखाते हैं अब यह देखो इसको बताने के लिए हम क्या करेंगे हम इस distance को बताने के लिए एक बार कि तक है agreement की x से कितनी दूरी पे है और देखेंगे y से कितनी ह्याग है सबसे पहले क्करेंगे हम यह देखते हैं यह x आपने इसको मेजर किया से आप मेजर करोगें क्या मेजर करोगे आपको सरिफ और सरी पॉइंट है वही मेजर करना है और और इसामपल यह दीरो है यह हमारा 1 होगा, just assume, यह हमारा होगा 2, equal distance पर रहता यह 3, this is for example 4, and just assume this is 5, okay, और here 1, 2, 3, 4, and this is 5, okay, मैंने scale से measure कि यह जो line है, x-axis पर 5 है, और यह वाला जो y-axis पर जूरी पर जो इस dot का, यह भी 5 है, okay, तो यह point का location क्या होगा, इस point की जो location है वो हो जाएगा 5, 5, okay, generally किसी भी point, इस plane पे कहीं भी मैं point रखूँ, उस point को हम x, y से represent करते हैं, किसे represent करते हैं, x, y से, अब x, y में कैसे लिखेंगे, जैसे मैंने यह point यह mark किया, इस point की x से कितनी दोरी है, यह हमारा x-axis है न, यह हमारा x-axis है, इस x-axis से इसकी दोरी कितनी है, इसकी दोरी है कि देखने के लिए आपको कौन सा लाइन देखना पड़ेगा, आपको y-axis वाला देखना पड़ेगा, है न, आपको y-axis देखना पड़े है, कितनी दोरी पे है, 5 दोरी पे, ओके और y क्या है, y, y find करने के लिए, y से कितनी दोरी पे, यह point y से से कितनी दूरी पर देखने के लिए आपको एक से का नंबर देखना होगा तो इस तरीके से हम रिप्रेजेंट करते हैं जैसे आगे हम और डिसकस करेंगे इसके बारे में डिटेल में अभी आपकी क्लास है इस क्लास में number of row and number of columns ठीक है number of row इसको रो बोला जाता है इस इस नंबर आप रोज और इस तरीके से बोलेगी teacher कि teacher यहां पर जो भी प्रिनस करेगी वह row, column के according करेगी यह actual में क्या है एक्स कॉमा वाई तो teacher ने बोला कि भाई मुझे third row ठीक है third row fifth column का जो बच्चा है third row fifth column का जो बच्चा है वो खड़े हो जाओ तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा यह teacher के कैसे बच्चा कैसे समझेगा तो यह पहला रो हो गया यह दूसरा रो और यह तीसरा रो यह तीसरा रो यह पूरा आ जाएगा यह तीसरा रो बट इधर से column कॉन से बोल रहा है इस तरीके से हम प्लेन को या फिर किसी भी पोजिशन को डिफाइन करते है एक कॉमा वाई ठीक है चलिए exercise 3.1 करते हैं बहुत दो कोश्चन ही है बहुत आसान है सबसे पहला जो कोश्चन है कोश्चन कह रहा है आफ यहां पे दो पर सँ एक पर सबसे इधर कहीं फ़ड़ा है यहां पर खड़ा है और दूसरा बंदा हमारा यहां पर खड़ा है तो आप नबर 1 हो, तो आप इस table पे, ठीक है, इस table पे बहुत सारे, माली जे leMP, just assume, बहुत सारे lamp रखे हुए है, बट आप उसमें से किसी एक lamp को चाहते हो, कि ये बंदा, दुसरा नमबर उसी को pick करें, और किसी lamp को pick ना करें, ठीक है तो उसके लिए आपको कुछ coordination देना होगा अपने बंदे को ताकि वह वही lamp उठाए है ना तो just assume that यह टेबल है उस पर एक lamp रखा है उस lamp का location बताना है आपको दूसरे बंदे को तो कैसे बताएंगे तो उसके लिए सबसे पहले आप देखो यह हमारा x-axis हो गया और यह हमारा हो गया इस तरीके से वाइए आपको क्या करना है आपको लेना है एक स्केल लेना है तो मैंने एक स्केल लिया यहां पर स्केल को खड़ा कर देता हूं इस तरीके तो कि नाइटी गिरी करनों और के नाइटी है तो सबसे पहले एकस से उसकी दूरी क्या है क्या है एक मेजर कर लो एक से एक सिस्टे इस एक सिस्टे कितनी दूरी तो मैंने यह मेजर कर लिया यह बाई कि दूरी है इसका है और यह मैंने अब उसकी बाद क्या करूंगा अब मैं यजर करूंगा वाइक सिसे मेजर करकी देखता हूं और यजर करता हूं कि ए कर दो तो अगर ध्यान से अगर आप देखोगे यह एक्चुल 6 है ठीक है तो y-axis से कितना 6 की दूरी पे हैं और इधर से अगर आप देखोगे कितना चेक किये थे यहां पे था हमारा लगभग 2 माल लेते हैं थोड़ा बहुत हैं यह 2 यह लम्त कीक पोजिसन पर हैं हमेने साज होता है वह×, y के तमने बतारा है थीक है तो यह इस पॉाइंन थी जो ल Frans पहें उसकी X से कितनी दूरी है i.e. 2 और Y से वाइयक्ससे कितनी दूरी है तो आप क्या बोलोगे साथ अपने बंदे को कि भाई जो लैंप है 2,6 पे रखा हुआ है तो और भी जो लैंप यहां पे रखे होंगे वो किसी और को ना उठा कर सिर्फ और सिर्फ किसी लैंप को पिक करेगा इसी तरीके से बताते है यह को इसी अगला को देखते है इस एक्सिस का बहुत बढ़ा को शॉट मैं आपको यह कोसिस समझाने के कोसिस करता हूं इसके बाद अपन गाइगरांब से इसके एंसर देंगे कह रहा है एक city has two main roads which crosses each other at the center of the city these two roads are along the north-south direction में एक road जा रहा है एक east-west direction में जा रहा है तो तो universal map जो बनता है हमारा कुछ इस तरीके का बनता है universal हमेशा यह direction आप तभी पढ़ाई करने में यह east होता है यह west होता है यह north होता है यह south यह जा रहा है तो दो रोड है एक north-south direction में जा रहा है मतलब एक यह north-south एक road ऐसा है और एक east-west direction में इस तरीकी का दो road है दो main road है ठीक है एंसी main road है तो सबसे पहले इसको draw कर लेते हैं तो यह मैंने दो road draw कर लिया है मैं इस पर लिख भी देता हूं ताकि आप confused ना हो कौन सा यह हवा इसको थोड़ा इस तरह किस एक्स्टेंड कर देता हूं इधर यह हमारा क्या हो जाएगा दीवार इस डारेक्षण यह हो जयगा हमारा विस्ट डारेक्षण यह हो जाएगा क्या में नॉर्थ डारेक्षण ही हो जाएगा मेरा साउथ जारेक्षण हो यह दो में रोड है यह आपस में फिर्यों क्रॉस कर रहा है आगे कह रहा है कि all the other इसके अलावा और भी छोटे-छोटे गलिया है इस्ट्रीट है इस रोड के एकदम पैरलल जा रही है और 200 मेटर एपार्ट इंग गलिया है उनके बीच का जो डिस्टेंस इतनी भी गलिया है कोशन में दो सो मिटर का डिस्टेंस है कि यह फाइफ इस टरीड में में इस पराइफके सी ऑके से तारीकों युजिंग वन सेंटिमिट टूहंडड के जो गयंसेंटिमितर आपने स्केल के प्राइल लाइन 5 इसके पिरलल करना है और इस्ट-वेस्ट के 5 इसके पैलल करना है बट के जो जो घब है आपको मुपपहले मौटल करुद कर लीजी ऊट और मैं इस्ट वेस्ट जो है हमारा इस्ट और जा माओ हमारा वेस्ट है इसके जो parallel 5 street है मैंने ड्रो कर लिया है तो यह लिजे मैंने नॉर्थ साउथ के और इनके बीच का जो गैप है एक सेंटीमीटर का है ठीक है तो मैं इसको इस तरीके सलिक यहां से यहां एक सेंटीमीटर तो एक हो जाएगा यह दो यह तीन चार और यह पांच उसी तरह यहां भी एक सेंटीमीटर मतलब 200 मिटर स्केलिंग कर लो स्केलिंग में मैं क्या बोल रहा हूं एक सेंटीमीटर को मैं 200 मिटर मान के चलूंगा यह स्केलिंग किया हूं मैं 1 2 3 5 5 सेंटीमीटर मतलब 5 तूज़ 10 1001 1000 मिटर हो जाएगा अब आगे क्या रहा है धिर और मेंडी क्रोसिट स्टीट इन यूर मोडल हां भुस सारे च्रूछ को दिख रहे हैं जो की रेड और गरीन इसपोसरे प्रॉस प्रॉस कर रहे हैं अब प्रटीकुलर क्रॉस स्टीट इसने वाइट वान रॉन रंनिंग नौर्थ साउथ डिरेक्शन एंग इंदे इस्ट वे स्ट डाएक्शन आ तो पांच है पांच उस्ट मरूं करना है एच क्रॉस इस इस्ट इस राफ़ इसमें क्रोंत सबूस करेंड इसे के सरी रॉनिंग इन दा नौर्थ सौथ डारेक्शन तौह है यह रहा हमारा ग्रीन कलर यह इस जितना दिख रहा है नौर्इट साथ कम नौर्फ्स साथ सेंद government नेकें से आपको मार्क करना है मैं इसको यह मार्क करता हूं यह रहा हमारा सेंट इसंद इसमें कर लेता हूं और इस्ट वेस्ट डिरेक्शन तो रिड कलर सीस्तरिश इसका है इसका के और सेंट यह इसकेंड यह पॉइंट को प्रॉस कर हुआ है किस पॉइंट का कोडिनेशन क्या हो जाएगा डेट इस एक्स टू कॉमा फाइफ हो जाएगा इस पॉइंट का स्ट्रीट जो क्रॉस कर रही है इसका कोडिनेशन क्रॉस पूछा है इस पॉइंट पर यहां पर कितने श्ट्रीट क्रॉस कर रहा है तो यहां पर कितने श्ट्रीट क्रॉस कर रहे हैं पॉर कॉमा थी पह तो फाई एक रेड कलर का दिखरा एक ग्रीन कलर का एक इसको सो करना है फिकर में तो मैंने यह पॉइंट तो कर दिया कितना फॉर कॉमा थी अगला है यह क्या हुजाएगा फ्री कॉमा यहां भी एक एक और घ्रीन जा रहा है तो एक लिन लॉन जा रहा है तो यह यहां प의 डू इप्रेज़ेगे प्लागा कर बांकर इस सब ニई gesture में हैं तो पसंड यह यहज़ित्के का रहता हूं झाल झाल